ये देखो जो brake lever वो कितना फ्री और spongy हो गया है। इस तरह का जो air बबल है वो ब्रेकिंग सिस्टम में आ चुका है। ब्रेक bleeding का ये काम आपको धीरे धीरे आराम से करना है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, सबसे पहले तो आप इस वीडियो में कमेंट करो और मुझे और बाकी लोगों को बताओ कि क्या आज तक कभी भी आपने अपने Bike या Scooter का ब्रेक bleeding कराया कि नहीं कराया। साथ ही ब्रेक bleeding के बारे में आपको पता है कि नहीं, ये भी आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। आप फ्रेंड देखो, आगे इस वीडियो में आपको दो अलग अलग तरीके से, एक तो नॉर्मल तरीका होता है ब्रेक bleeding का वो बताने वाला हूँ, दूसरा जो रिवर्स ब्रेक bleeding का तरीका है वो भी प्रैक्टिकली आपको शो करने वाला हूँ। साथ ही आपको आपके Bike या Scooter में जो ब्रेक bleeding है वो कितने किलोमीटर चलाने के बाद या कितने दिनों के बाद करा देना चाहिए, ये भी आपको जानने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा मैं आपको बताता हूं कि ब्रेक bleeding का जरूरत क्यों पड़ता है और अगर सही टाइम पे ब्रेक bleeding नहीं किया जाए तो क्या-क्या नुकसान हो जाता है उसके वजह से। देखो, कई बार आपने गौर किया होगा कि जो Bike का brake lever जब आप उसे प्रेस करते हो तो वो बहुत ही ज़्यादा फ्रीली मूव करता है, उसमें बिल्कुल भी आपको टेंशन फील नहीं होता है, आपको ऐसा लगता है कि spongy सा ब्रेक का फीलिंग आपको आने लगता है। ये होने की वजह एक तरफ जहां आपका ओवर the time जो Brake Fluid है उसकी विस्कोसिटी खराब हो जाती है, उसकी क्वालिटी खराब हो जाती है, लेकिन मेन रीज़न ये है कि ओवर the time क्या होता है कि जो मास्टर सिलेंडर से लेकर जो पाइप गया हुआ नीचे Brake Caliper तक, इनके बीच में air बबल जनरेट हो जाता है। ओवर the time सभी Bike में, Scooter में जहाँ पे Disc Brake है वो ये प्रॉब्लम होने ही लगता है। और इस air बबल की वजह से ये होता है कि जब आप brake lever दबाते हो तो spongy सा फील होता है और ब्रेक सही से लगते नहीं है, ब्रेक सही से काम नहीं करते। और इसी air बबल को जो हमारा ब्रेकिंग सिस्टम है उससे बाहर निकालने के लिए ब्रेक bleeding है उसे किया जाता है, जिसका दो अलग अलग तरीका है जिसके बारे में आपको भी आगे बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आपसे मैं जस्ट 20 सेकंड लेना चाहूंगा। देखो, ये हमारा Facebook Page काफी समय से ये इनएक्टिव था, लेकिन अब मैंने इसे एक्टिव कर दिया और आपको यहाँ पे long video, short video, reels और पोस्ट के जरिए बहुत सारी गाड़ियों की जानकारी मिलने वाली। कई सारे पोस्ट मैंने ऑलरेडी चैनल पे कर दी है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट आपको मिलने वाला है कि Facebook Page को आप जरूर से फॉलो करें और सपोर्ट भी वहां पे जरूर से करें। चलिए लोग ब्रेक bleeding के पहले तरीके की बात करते हैं। देखो, ये जनरल तरीका जो कि मोस्टली लोग यूज भी करते हैं इसी तरीके को। यहाँ पे सबसे पहले आपको ये करना होता है कि जो Brake Fluid का रिजर्वायर है आप इसे ओपन कर दे और यहाँ पे एज पर रिक्वायरमेंट आप जो Brake Fluid है वो थोड़ा सा ऐड कर दे। इसके बाद जो Brake Caliper में जो ब्लीडर स्क्रू होता है वहां पे एक डस्ट कवर लगा हुआ होता है, आप इसे निकाल दे। इसके बाद यहाँ पे जो ब्लीडर स्क्रू है यहाँ पे आप एक पाइप को अटैच कर दे। पाइप का जो दूसरा एंड है वो आप किसी बॉटल से कनेक्ट कर सकते हो या सिंपली जो हमारा किसी भी तरह कंटेनर है वहां पे आप यूज कर सकते हो, ताकि जो Brake Fluid बाहर निकले वो इस कंटेनर में या फिर इस बॉटल में ही आ जाए। इसके बाद जो ब्लीडर स्क्रू है इसे आपको ढीला कर देना है, इसे ओपन कर देना। आप देखोगे कि ओपन करते ही थोड़ा बहुत जो Brake Fluid है वो पाइप से होकर बाहर निकलना शुरू हो जाएगा और यहीं से हमारा जो प्रोसीजर है वो भी शुरू हो जाता है। जैसे ही आप जो ब्लीडर स्क्रू है इसे ओपन करोगे उसके बाद आपको brake lever को सिंपली पुल करना और पुल करके ही यहाँ पे रखना। मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत से लोग गलती यहाँ पे ये करते हैं कि जो brake lever है इसे पुल करते हैं, रिलीज करते हैं, पुल करते रिलीज करते हैं, ये गलत तरीका है। बेस्ट ये तरीका है कि आप इसे पुल करें, पुल करके रखें, उसके बाद आप क्या करो कि जो ब्लीडर स्क्रू है इसे क्लोज कर दे, इसे बंद कर दे और उसके बाद आप brake lever को रिलीज कर दे। ये सही तरीका होता है ब्रेक bleeding करने का। तो सिंपली आपको इसी प्रोसीजर को बार बार करते रहना है। आपको जो ब्लीडर स्क्रू है इसे ओपन करना है, brake lever को पुल करना है, देन ब्लीडर स्क्रू को क्लोज करना, बंद कर देना और उसके बाद brake lever को रिलीज करते रहना है। और ये प्रोसीजर आपको लगातार करते रहना है जब तक कि सिस्टम से पूरी तरह से जो air बबल है वो बाहर नहीं हट जाए। आप यहाँ पे इस बात का ख्याल रखें कि जो हमारा रिजर्वायर है उसमें जो brake fluid है वो पूरी तरह से खत्म नहीं हो जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे होल्स होते हैं जिसके वजह से उल्टा ये हो कि air बबल उल्टा क्रिएट होने लगेगा। तो आप ध्यान रखें कि brake fluid कंटेनर से पूरी तरह से खाली नहीं हो जाए। ब्रेकिंग सिस्टम से पूरा air बबल निकालने के बाद सिंपली आप क्या करें कि जो ब्लीडर स्क्रू है उसे टाइट कर दे और उसके बाद रिजर्वायर में एज पर रिक्वायरमेंट आप वहां पे जो फ्रेश brake fluid है वो डाल दे और आप देखोगे कि आपका जो Brake का स्पॉन्जीनेस था वो दूर हो जाएगा और brakes अच्छी तरह से काम करने लगेंगे। ये तो है पहला तरीका। अब फ्रेंड्स ब्रेक bleeding के सेकंड तरीके को बताने से पहले मैं आपको CaRPM GaragePro OBD स्कैनर के बारे में बताना चाहूंगा। यहाँ पे अभी April Sale की वजह से पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है और इसे यूज करना भी बहुत ज्यादा आसान है।
फ्रेंड्स, सिंपली आपको इस ओबीडी स्कैनर को Car या फिर Bike के ओबीडी पोर्ट से लगाना है। अगर आपके Bike में ओबीडी पोर्ट नहीं दिया गया है तो आप इस कनेक्टिंग केबल का यूज कर सकते हो जो कि ओबीडी स्कैनर के साथ ही आता है। इसके बाद आप GaragePro App के हेल्प से कई सारे अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि ट्रैक मोड की बात कर ले तो ये आपको बताता है कि आपकी Bike जीरो से चालीस, जीरो से साठ, जीरो से अस्सी इस तरह के स्पीड को कितने टाइम में अचीव करती है। यहाँ पे लाइव डेटा का भी ऑप्शन है जहां से आप speed, RPM, battery voltage, engine load, throttle position, intake air temperature, engine run time, control module voltage, इन सब का लाइव डेटा देख सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे आप बेसिक स्कैन भी परफॉर्म कर सकते हो और बेसिक स्कैन के अलावा यहाँ पे फुल स्कैन की भी फैसिलिटी दी गई है जहां पे आप अपने कंप्लीट इंजन और सारे मॉड्यूल्स को हंड्रेड परसेंट फुल्ली स्कैन कर सकते हो। अगर कोई एरर होगा तो आपको एरर कोड दिखाई देगा। साथ ही यहाँ पे जितने भी फॉल्टी कोड्स हैं वो आप क्लियर भी कर सकते हो। स्कैन रिपोर्ट आप यहाँ ऐप में भी देख सकते हो। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है वो आपको मेल में भी मिल जाता है। Bike वेरिएंट का जो प्राइस है वो है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। कार्स के लिए कई अलग-अलग वेरिएंट में आपको ये ओबीडी स्कैनर मिल जाता है जो कि अलग-अलग बेनिफिट्स के साथ आता है और उनका प्राइस रेंज भी अलग-अलग है, तो आप अपना जो यूजेस है उसका अकॉर्डिंग इन्हें चुन सकते हो। साथ ही आप spare parts by Garage Pro इस ऐप को भी डाउनलोड कर ली, यहां से आप अपने Car के लिए Spare Parts को ऑर्डर कर सकते हो। ऐप और वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कई बार मैकेनिक भी ये गलती करते हैं कि सिंपली क्या करते हैं कि वो पुराना brake fluid निकाल के जो नया फ्रेश brake fluid है वो डाल देते हैं, लेकिन Brake की bleeding नहीं करते, जिससे air बबल रह जाता सिस्टम में और जिसके वजह से भी जो brakes है वो सही से काम नहीं करते हैं।
चलिए अब मैं आपको जो रिवर्स ब्रेक bleeding का फीचर है, प्रोसीजर है, इसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो रिजर्वायर है उसे ओपन करके जो सिरिंज होता है उससे जो पुराना Brake Fluid है उसे निकाल लेना है। इसके बाद जो पुराना Brake Fluid है इसे फेंक के जो सिरिंज है वहाँ पे फ्रेश Brake Fluid डाल दे। फिर एक पाइप लेकर पहले की तरह जो एक एंड है वो जो सिरिंज है उससे अटैच कर दे और दूसरा एंड जो ब्लीडर स्क्रू है उसमें अच्छी तरह से अटैच कर दे। उसके बाद आपको पहले की तरह जो ब्लीडर स्क्रू है इसे ओपन करना है, इसे ढीला कर देना है। उसके बाद सिरिंज के हेल्प से आपको स्लोली आराम से धीरे धीरे जो फ्रेश वाला Brake Fluid है इसे इंजेक्ट करना है। एक बार जब ये इंजेक्ट हो जाए उसके बाद जो ब्लीडर स्क्रू आप उसे अच्छी तरह से टाइट कर दे और आप ऊपर देखोगे कि जो मास्टर सिलेंडर है, जो रिजर्वायर है, वहां पे आपको जो Brake Fluid आपने इंजेक्ट किया है वो ऊपर आ गया होगा। ये प्रोसीजर है कि इससे भी क्या होता है कि जो air बबल है वो सिस्टम से दूर हो जाते हैं, वो हट जाते हैं। सिंपली आपको इस सेम प्रोसीजर को दोबारा से Brake Fluid को रिजर्वायर से लेकर और सेम उसी तरीके से दो से तीन बार करते रहना है, या फिर एज पर रिक्वायरमेंट जितनी बार जरूरत है उसके अकॉर्डिंग आपको इस प्रोसीजर को बार बार करते रहना और फिर उसके बाद आपको Brake लीवर से चेक भी करते रहना है कि जो air बबल है वो पूरी तरह से हटा कि नहीं हटा है और जो स्पॉन्जीनेस है वो दूर हुआ कि नहीं हुआ। और इस तरह से जो रिवर्स प्रोसीजर है उससे भी आप बहुत आसानी से जो Brake की bleeding कर सकते हो, जो air बबल वगैरह है जो वैक्यूम क्रिएट हो गया उसे सिस्टम से हटा सकते हो और इससे भी जो Brakes है वो आपकी गाड़ी के बहुत अच्छी तरह से काम करने लगेंगे। तो बहुत से लोग इसे नहीं करते जबकि करना चाहिए। आप सवाल आता कि कब या कितनी बार करना चाहिए, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एज पर रिक्वायरमेंट देखा गया है कि कम से कम साल में एक बार या फिर अपने Bike या Scooter को 20 से लेकर पच्चीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद, या फिर अगर आपका जो air बबल क्रिएट हो गया और आपको जो Brake में स्पॉन्जीनेस फील हो रहा है उसके अकॉर्डिंग ब्रेक bleeding जरूर से करानी चाहिए। खुद से भी आप कर सकते हो, बहुत ही सिंपल ये प्रोसीजर होने वाला है। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.